नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों एक और नई वीडियो आपके लिए लेके आया हूँ और मतलब यहाँ से जो नज़ारे हैं ना बहुत ही शानदार यार। चलो मैं आपको भी दिखा देता हूँ पीछे से बैक कैमरा करके, तो चलो देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ से देख लो भाई नज़ारे, पीछे जो गहरी घाटी है यहाँ पे ये मोलखा खाल, उस तरफ पीछे हमारा गांव भैंसवाड़ा की पहाड़ियाँ दिख रही है, डोबरी टीला उनकी पहाड़ियाँ दिख रही है, और नीचे गांव बच्चन सिंह पट्टी है देख लो। अभी मोलखा खाल से इस तरफ ये सारी बच्चन सिंह पट्टी, झुनोली बणसों भराणसेण, ये देख लो झुनोली बणसों भराणसेण, ये सामने बणगांव ठुलाखेतु मल्ला धारकोट ठुलाखेतु तल्ला, और इस तरफ ये संकरौड़ी गांव, यहाँ देख लो नीचे संकरौड़ी, और वो ऊपर चोटी दिख रही है आपको, वहाँ एक वाइट वाइट सी मंदिर दिख रहा है, माँ हरियाली देवी का मंदिर, वो देख लो हरियाली देवी टेम्पल है भाई ये। तो हरियाली देवी मंदिर हमारे गांव से भी जाते हैं हम लोग, ये हमारे गांव पीछे भैंसवाड़ा है और इस तरफ से घूम के हम लोग जाते हैं और इन पहाड़ियों की से ऊपर से पीछे की तरफ हम लोग जाते हैं और पहुंचते हैं माँ हरियाली देवी मंदिर, जो कि हमारे गांव से लगभग पंद्रह से बीस किलोमीटर के आसपास है, पंद्रह सत्रह किलोमीटर पैदल हम लोग जाते हैं। और यहाँ बच्चन सिंह से भी लोग जाते हैं। और फिर इस, इस तरफ पीछे देखो आप Himalaya, ये हरियाली देवी मंदिर और ये सामने पे Himalaya चौखम्बा पर्वत दिख रहा है। और Himalaya में बर्फ़ यार काफ़ी कम रही है, क्लाइमेट काफ़ी चेंज हो रहा है और धीरे धीरे देखो बर्फ़ की हालत देख लो कितनी कम हो चुकी है, लेकिन नज़ारे शानदार हैं भाई यहाँ से। और ये जो pahadi दिख रही है इसके पीछे की तरफ जो है वो धनपुर पट्टी, पीड़ा धनपुर ग्वाड़ वगैरह सब गांव इस तरफ है पीछे की तरफ, इस pahadi के ठीक पीछे, इस pahadi के पीछे की साइड। और वहाँ से ऊपर हरियाली देवी मंदिर, वहाँ से भी जाते हैं पीड़ा धनपुर से। हरियाली देवी मंदिर जाना चाहता हूँ दोस्तों काफ़ी टाइम से, लेकिन टाइम नहीं मिल पा रहा है, तो जाऊँगा ज़रूर। और यहाँ पीछे से आप देख लो, पीछे भी Himalaya दिख रहा है, त्रिशूली पर्वत दिखता है। और हमारे गांव जो की जो ऊपर चोटी है ना, घसारी पहाड़, इसके ऊपर यहाँ से जब आप जाओगे तो पूरा नज़ारा, तो पीछे नोटी नंदा सब दिखता है उस साइड से,
और नीचे कुदिमा जसोली भी दिखता है।
तो यार दोस्तों बताओ कैसा लगा नज़ारा, बहुत ही शानदार लग रहा है भाई, पता नहीं फ़ोन में या वीडियो में तो कैसा लग रहा है आपको। और उसके बाद ये डबरू खाल है सामने पे, और डबरू खाल का ये जंगल, इस जंगल की तो क्या ही बात करें। तो दोस्तों ऐसे नज़ारे हैं भाई, तो कैसे लगे आपको ये नज़ारे, ये वीडियो लाइक कमेंट करके बताओ।
तो दोस्तों आओ यार कभी घूमने हमारे Side भी, है ना। डबरू खाल, मुल्का खाल इधर, और यहाँ से नज़ारे पूरी बच्चन शू पट्टी दिखेगी आपको। पौड़ी से मात्र चालीस किलोमीटर दूर, खिरसू जो हिल स्टेशन है वहाँ से मात्र तीस किलोमीटर की दूरी पर, पच्चीस तीस किलोमीटर की दूरी पर आपको ये नज़ारे देखने को मिलेंगे। तो ठीक है दोस्तों, चलते हैं आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आपको अगली वीडियो में। तो ऐसे ही मैं आपके लिए वीडियो बनाता रहूँगा, तो आप अपना प्यार देते रहिए। तो ठीक है, बाय बाय।